नमस्कार दोस्तो आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जारें मकर सक्रांती के दिन गल्ती से भी मत कर देना ये काम नहीं तो बरबाद होते नहीं लगेगी देर इस बार मकर सक्रांती का तेवार 14 और 15 जन्वरी दोनों दिन को मनाय जा रहा है दोस्तो मकर सक्रांती का तेवार बड़े ही धुम दान से लोग मनाते हैं इस दिन तिल और गुड़ का अधिक महत दिया जाता है कहते इस दिन दान देने से दान का अधिक फल मिलता है 80 साल पहले मकर शक्रांती 13 जनवरी को मनाई जाती थी लेकिन आप विशुवतों के अगरल गमन के कारण इसे 14 जनवरी को मनाया जाता है अब हम आपको बताते हैं कि मकर सक्रांती क्यों मनाई जाती है क्योंकि इस दिन सूर्य धनुरासी से मकरासी में प्रवेश करता है और इस दिन सूर्य दक्षनाइन से उत्राइन होते हैं और उत्राइन को देवताओं का दिन माना जाता है इसलिए इस दिन तिर्थ में सनान करना बहुत अच्छा माना जाता है और कई जगय तो इस दिन पीत्रों को तरप्ट करने के लिए दानपुन्य भी किया जाता है मकर सक्रांती का क्या है महत्व मकर सक्रांती के दिन शूर्य उत्राइन होते हैं और ये दिन देवताओ का दिन माना जाता है इस दिन खर मास भी खतम होते हैं इस दिन से शुब काम शुरू हो जाते हैं एक वस दो अयन के बराबर होता है अयन दो होता है एक दक्षनायन होता है और दूसरा उत्रायन होता है और इस दिन सूरे दक्षिन दिशा से उत्तर दिशा में प्रविश करते हैं और इस दिन से रात और दिन में काफी फरक आने लग जाता है रात छोटी होने लग जाती है और दिन बड़े होने लग जाते हैं पुरानों के अनुसार इस दिन मकर शक्रान्तिका व्रत किया जाता है इस दिन तीर्थ में सनान करने का बहुत महत्र अगर तीर्थ ना कर पाएं तो घर में ही तिल और गंगजल डाल कर आप सनान करें इसे भी आपको काफी महत्व पून फल प्राप्त होगा सूर्य की पूजा भी विशेस मंत्रों के द्वारा करनी चाहिए इस दिन जैसे की मकर सक्रान्ति के दिन काफी दानपुन्य किया जाता है लेकिन आज हम आपको बताते हैं कि मकर सक्रान्ति के दिन कौन से कारे नहीं करने चाहिए प्यारे दोस्तों मकर सक्रांती के दिन कभी भी पेड़ों की कटाई छटाई नहीं करनी चाहिए और ना ही फूल तोड़ने चाहिए भगवान शूरे की कृपा प्राप्त करने के लिए मकर सक्रांती के दिन सुर्यास्त के बाद खाना नहीं खाना चाहिए सास्त्रों के मुताबिक सक्रांती के दिन महिलाओं को बाल नहीं दोने चाहिए मकर सक्रांती के दिन शराप का सेवन करना वरजीत है और ना ही तामसिक भोजन का सेवन करना चाहिए जैसे लैसून, मास और प्याज जब भी कोई विक्षुक आप से भीख मांगे तो आपको कभी भी उसे मना नहीं करना चाहिए अगर वो समर्थ नहीं है अगर मकर सक्रांती के दिन आप से कोई भी विक्षा मांगता है तो आपको उन्हें मना नहीं करना चाहिए ऐसा करने से आप अपनी दरिदृता को नोता देते हैं उमीद करते हैं आप इस दिन को बहुती खुशी पूर्वक मनाएंगे और अपने जीवन में खुशाली को प्राप्त करने हैं तू ऐसा कोई भी कारे ना करेंगे कि जिससे आपको दरिदृता का सामना करना पड़ें चारे दोस्तो अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्कार दोस्तो जैहिंद